नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका swami ji यूट्यूब चैनल पर और हम लोग बात करते हैं पब्लिक स्पीकिंग की। पब्लिक स्पीकिंग क्या है? जैसे भी ऐसा नहीं होता कि मंच पर बोलने को पब्लिक स्पीकिंग बोलते हैं। पब्लिक स्पीकिंग का मतलब है कि आपका व्यवहारिक बोलचाल कैसी है। व्यवहारिक बोलचाल मीन कि अपने मिसेस के साथ, बच्चों के साथ, माँ पिता के साथ, सिस्टर के साथ, अपने पड़ोसियों के साथ, रिश्तेदारों के साथ आप फ़ोन पे बात करते हैं या आप वैसे बात करते हैं सामने प्रत्यक्ष रूप से, किस तरह से आपका टॉकिंग स्टाइल है और आपका व्यवहार कैसा है। मैं तो एक बात कहूँगा कि असल में पब्लिक स्पीकिंग टिप्स हमारे भाव हैं। अगर आपके भाव अच्छे हैं, रिश्तों को मेंटेन करने की आपके अंदर क्षमता है, तो आप मंच पर एक अच्छे मोटिवेटर हो सकते हैं, एक, एक अच्छे मंच संचालक, दिलों को जीतने वाले। और देखिए, अगर आपका चेहरा खूबसूरत है, अगर आपकी पर्सनैलिटी है, आपको इंग्लिश हिंदी बहुत अच्छी आती है, आपके पास शब्द जाल है, तो ये हो सकता है कि एक बार आप किसी को प्रभावित कर दें। लेकिन अगर आप स्थायी परिवर्तन चाहते हैं अपने आप में, तो इसके लिए आपको अपने व्यवहार पर ध्यान देना होगा और आपको हर किसी के साथ व्यवहार करते वक्त आपके बोलने में, वाणी में बहुत ही अच्छा चातुर्य, बहुत ही एक भाव होना चाहिए। चातुर्य मैं नहीं कहूँगा, भाव होना चाहिए, क्योंकि कहते हैं ना, खुशी के फूल उन्हीं के दिलों में खिलते हैं। खुशी के फूल उन्हीं के दिलों में खिलते हैं जो आदमी की तरह आदमी से मिलते हैं। हर व्यक्ति ऐसा चाहता है कि लोग मुझे अच्छा कहें, हर व्यक्ति ये चाहता है कि मेरे ऊपर प्रभाव पड़े। अक्सर गांव के मुखिया बनना चाहते हैं लोग और कोई एमएलए बनना चाहता है तो उनकी कई बार कॉल आते हैं। कोई कंपनी का, जैसे कोई नेटवर्क नेटवर्क मार्केटिंग का कोई भी एक स्टूडेंट है, तो उनको उनके फ़ोन आते हैं कि मेरा प्रभाव पड़े। तो दोस्तों देखिए, इसमें प्रत्यक्ष सी बात तो मेरे मेरी तरफ से ये रहेगी कि आपको अपने व्यवहार में परिवर्तन करना होगा। व्यवहार में इनकी पब्लिक को समझना होगा किसी की क्या रिक्वायरमेंट है। मैंने देखा है, अच्छी अच्छी मंच पर मैंने देखा कि कई बार मंच पर आप बोलते हैं या कुछ लोग मंच संचालन करते हैं, वो लोकल जैसे साउंड ऑपरेटर होता है, कोई पीएन होता है, पानी पिलाने वाला होता है, वो उनकी ओर ध्यान ही नहीं दे पाते। आपका व्यवहार एक तरह से बिल्कुल हर व्यक्ति के साथ किस तरह का है, वो आपको लोगों के दिलों को जीतता है, उन लोगों को भी प्रभावित करता है और दूसरे लोग भी देखते हैं कि इसका हर जगह पर ध्यान है। नहीं तो क्या होता है कि वक्ता जो होते हैं वो कोई गेस्ट होता है, उसकी एक तरह से उसी की जय जयकार करते रहते हैं। आम जनता कोई दान देने वाले हैं, केवल उन्हीं को ही प्रमोट करते रहते हैं। वहाँ पर आम पब्लिक भी होती है और आम पब्लिक के साथ वही अच्छा व्यवहार कर पाते हैं जिनका रूटीन में व्यवहार चलता है। रूटीन में जो किसी के साथ बिहेव करते हैं, अच्छा बोलते हैं, थोड़ा सा एक हंसते मुस्कुराते हुए बोलते हैं, वही लोग सभी के साथ अच्छा व्यवहार कर पाते हैं। तो ये मंच के लिए बहुत इंपॉर्टेंट बात है। मंच संचालन करना, एक भाषण देना एक मोटिवेशनल स्पीच दे देना, ये एक अलग बात है, लेकिन एक ऐसा अपने आप का वजूद स्थापित कर देना, अपनी एक स्थायी पर्सनैलिटी समाज के अंदर छोड़ देना, अपना स्थायी प्रभाव छोड़ देना, इसके लिए दोस्तों अपनी हैबिट्स पर, अपने व्यवहार पर हम लोग नियंत्रण करें, जो गलत है उस पर नियंत्रण करें और एक बैलेंस के साथ, एक संतुलन के साथ हम अगर बोलेंगे तो सभी को अच्छा लगेगा और किसी की ज़िंदगी बदल सकते हैं आपके शब्द। लेकिन उन शब्दों के पीछे फिर मैं कहूँगा कि जज्बात और भाव होने चाहिए कि जो उनकी आँखों से बयां होते हैं, जो उनकी आंखों से बयां होते हैं वो लफ्ज़ किताबों में कहाँ होते हैं। आंखों से बयां होने का मतलब ये है कि हमारे भाव कैसे हैं, और भाव आंखों से और अपने एक्सप्रेशन से झलक जाते हैं। मैं भी चाहता हूं कि हर व्यक्ति के जीवन में परिवर्तन आए मेरे शब्दों से, हर व्यक्ति को मैं एक अच्छी तालीम दूं, एक अच्छा समाज के अंदर मार्गदर्शन फैले। एक स्टेज पर बोलने वाला एक पब्लिक स्पीकर समाज में एक तरह का रहनुमा होता है, मार्गदर्शक होता है, तो ज़रूरी हो जाता है कि उसकी वाक शैली, उसके शब्द, उसके भाव बहुत अच्छे होने चाहिए। और ऐसे ही पब्लिक स्पीकिंग टिप्स आप बहुत ही अच्छे से अगर चाहते हैं, आप व्यक्तिगत रूप से अगर आप सीखना चाहते हैं हमारे सेंटर में आके साथ रहकर, या आप बुलाना चाहते हैं ट्रेनर को तीन चार दिन के लिए आपके साथ रहेंगे, तो ये भी आपके लिए एक विकल्प है। और आपको हर बात, चाहे वो राजनीति में आपको स्पीकर बनना है, चाहे मंच संचालक बनना है, चाहे आपको किसी जागरण में, सत्संग में, धार्मिक कार्यक्रम में आपको भाषण देना है, मंच संचालक बनना है, मोटिवेशनल स्पीकर बनना है, आप बहुत ही अच्छे से टिप्स ले पाएंगे। मैनेजमेंट लीडरशिप भी आपको सिखाई जाएगी। दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए दोस्तों। धन्यवाद।